जय शिव शंकर मित्रों, मैं आप सभी का हरीश पांडे आप सभी मकर राशि वालों के लिए फिर से हमेशा की भांति एक राशि परिवर्तन की सूचना लेकर के आया हूँ। और आज की जो ये वीडियो है, ग्रहों के राजा भगवान सूर्य के राशि परिवर्तन के संदर्भ में है। अतः ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है। वैसे तो हर राशि परिवर्तन की वीडियो महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि हर राशि परिवर्तन से आपके जीवन में कुछ न कुछ सकारात्मक या नकारात्मक बदलाव होते ही होते हैं। अतः वीडियो में आप सभी लोग बने रहिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले एक आवश्यक सूचना कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही भी दे दूँगा। तो चलिए मित्रों, वीडियो की करते हैं शुरुआत। कौन है भगवान सूर्य? मित्रों, भगवान सूर्य इस जगत के प्राणदाता हैं। भगवान सूर्य को सूर्य नारायण भी कहा गया है। भगवान सूर्य अगर कुंडली में मजबूत स्थिति में हो तो ऐसा व्यक्ति मान सम्मान पाता है, पिता का सुख पाता है और अनेकों प्रकार की सुख सुविधाओं को प्राप्त करता है जो कि सरकार से संबंधित होती हैं। तो ऐसा व्यक्ति आनंद का उपभोग हमेशा करता है। लेकिन जिसकी कुंडली में सूर्य कमज़ोर स्थिति में हो, ऐसा व्यक्ति मान सम्मान के लिए तरस जाता है और उसे पिता का सुख भी नहीं मिलता है। साथ ही साथ वो आरोग्यवान नहीं होता है, उसका आरोग्य बढ़िया नहीं होता है। ठीक है मित्रों, और साथ ही साथ वो सरकारी नौकरी से वंचित हो जाता है। ठीक है मित्रों, तो क्या है कि भगवान सूर्य का हमारी कुंडली में बड़ा महत्व है। तो सूर्य अगर कुंडली में कमज़ोर हो तो उन्हें मजबूत करने के उपाय करने चाहिए, अन्यथा जीवन दुखों से भर जाता है। और अगर सूर्य किसी पाप ग्रह के साथ बैठ गए, जैसे कि सूर्य या शनि के साथ, तब तो और भी ज़्यादा समस्या हो जाती है जीवन में। खैर, हम आते हैं टॉपिक पर। देखिए मित्रों, टॉपिक क्या है? टॉपिक ये है कि 18 अक्टूबर 2023 की प्रातः काल में ही भगवान सूर्य तुला राशि में प्रवेश कर रहे हैं।
और इस तुला राशि में वे 17 नवंबर तक विराजमान, 17 नवंबर 2023 तक विराजमान रहेंगे। और यहाँ पर प्रवेश करते ही सूर्य देव की तुला राशि में जैसे ही ये प्रवेश करेंगे, उनकी युति मंगल, केतु और बुध के साथ हो जाएगी। तो अब सूर्य मंगल की युति तो शुभ है, लेकिन सूर्य केतु की युति शुभ नहीं है और सूर्य बुध की युति भी शुभ है। अब बात ये है कि पर्सनली आप मकर राशि वालों को क्या फल मिलने जा रहा है, इस पर हमें बात करना है। तो चलिए बात करते हैं। आपकी राशि से दसवें भाव में, दसम भाव में सूर्य दिग्बली होते हैं। दसम भाव में सूर्य और नीच भंग राजयोग बन रहा है, क्योंकि तुला राशि सूर्य की नीच राशि है। तो दसम भाव में जाने से नीच भंग राजयोग बन रहा है और सूर्य यहाँ दिग्बली होते हैं। अतः आप मकर राशि वालों के लिए यह गोचर अत्यंत ही शुभ है और कल्याणकारी है। अब इस गोचर के फलस्वरूप क्या होगा? पैसा आने लगेगा, ठीक है, पैसा आने लगेगा। स्वास्थ्य में सुधार दिखना शुरू हो जाएगा जो अब तक नहीं था। अब तक आप स्वास्थ्य को लेकर परेशान रहते थे, लेकिन अब स्वास्थ्य आपका सुधरना शुरू हो जाएगा। फ्रेंड सर्किल का भी आपको सपोर्ट मिलना शुरू हो जाएगा। कोई नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं उसके लिए ये समय बहुत बढ़िया है। कोई नया प्रोजेक्ट शुरू करना चाहते हैं उसके लिए ये समय बहुत बढ़िया है, आप शुरू कर डालिए। जो लोग अपनी जॉब को स्विच करके नया जॉब शुरू करना चाहते हैं उसके लिए ये समय अत्यंत ही शुभ है, लेकिन इतना बड़ा निर्णय लेने से पहले अपनी कुंडली ज़रूर दिखवा लें। आपको आपके उच्चाधिकारियों का काफ़ी सपोर्ट मिलेगा, यहाँ तक कि आपके जो कॉलीग हैं उनका भी आपको काफ़ी सपोर्ट मिलेगा। सज्जन लोगों के साथ आपकी मित्रता होगी और सज्जन लोगों का आपको काफ़ी सपोर्ट मिलेगा। आपको हर कार्य में सफलता मिलना शुरू हो जाएगी। इस गोचर का ये फल है। जॉब में आपको प्रमोशन मिलेगा और जो लोग जॉब की तलाश कर रहे थे उन्हें जॉब भी मिलेगा। समाज में आपका रुतबा बढ़ेगा। अगर आप योजनाबद्ध ढंग से काम करेंगे तो आपको कार्यों में सफलता मिलेगी, इस बात का थोड़ा ध्यान रखिएगा। यदि नौकरी की तलाश में थे तो नौकरी मिलेगी ही। कोर्ट कचहरी को लेकर के थोड़ी परेशानी हो सकती है, ये इस गोचर का माइनस पॉइंट है। और पिता से थोड़ा मनमुटाव या तनाव हो सकता है, ये इस गोचर का माइनस पॉइंट है। तो मित्रों, इस बात का आपको ध्यान रखना है। सूर्य का राशि परिवर्तन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ है। इस बात की खुशखबरी आपको मैं देने में काफ़ी अच्छा महसूस कर रहा हूँ, क्योंकि आप मकर राशि वालों का जीवन संघर्ष में बीत गया। sade sati जब से लगी, जिसकी कुंडली में शनि अच्छे हैं उन्हें भी और ख़राब है उन्हें भी, दोनों को शनि ने तपा तपा करके कुंदन बना दिया। शनि देव ने इतनी कठोर परीक्षा ली, इतनी कठोर परीक्षा ली, इतना दंड दिया, आज के डेट में तो कोई छोटी सी गलती करते हुए भी डर लगता है कि कहीं शनि देव दंड न दे दें। ये स्थिति बनी हुई है। अच्छे अच्छे लोगों की मांस मदिरा छूट गई, अच्छे अच्छे लोग सुधर गए, चाहे वो व्यभिचारी रहे हों या दूसरों से झूठ छल कपट से अपना काम करते रहे हों, दूसरों को ठगते रहे हों, लोगों में बहुत सुधार देखने को मिला है। शनि देव ने इतना बड़ा सबक दिया है कि वो सबक जीवन भर इंसान भूलेगा नहीं। और मित्रों, जीवन का ये उतार चढ़ाव sade sati तक बना रहेगा, कभी शुभ कभी अशुभ, बस यही बात है। अब जैसे कि शनि मार्गी होने जा रहे हैं चार नवंबर को, उसका मैं वीडियो लेकर के आऊँगा। शनि देव जब मार्गी होंगे तो मार्गी मतलब सीधी चाल, तो उससे बहुत से लोगों को लाभ मिलने वाला है, बहुत से लोगों को लाभ मिलने वाला है। और जब शनि वक्री थे तो काफ़ी तकलीफ़ें थी। खैर, ये सब बाद में बात होगी, बातें होंगी, ठीक है। तो ये रहा आज का वीडियो। जाते जाते एक बार फिर से कह दूं कि यदि ये आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगा। तो मित्रों, चलता हूँ, अपना ख्याल रखिए, मज़े में रहिए। और मेरा हाथ अब बिल्कुल ठीक है, और देखिए प्लास्टर भी अब निकल चुका है। और आप लोगों की शुभकामनाओं के दे के चलते ही ऐसा होना संभव हुआ है। ठीक है मित्रों, तो चलता हूँ। जय शिव शंकर।